Good morning students, आज जो हैं साइन्स का लेसन 8, सेफटी रूल से एंफास्टेट करेंगे, उसके एक्सिसाइज करेंगे इससे पहले मैं आपको बता दूँ कि हमारी जो रिवीजन स्टार्ट होंगे हैं इसके बार रिवीजन थर्ड लेसन से स्टार्ट होंगे और जो हमारे फर्स्ट यूटी में फर्स्ट और सेकेंड चेप्रा आएं तो वो नहीं आएंगे उसके थर्ड लेसन से थर्ड पॉर्ट फिफ्ट शिक्स्ट चार लेसन आएंगे वो आपको बहुत जल्द ही आपको स्लेबस मिल जाएगा और फिर हम रिवीजन करेंगे जो रिवीजन करेंगे उसी क्या गॉर्डिंग आपको हाफिर लिगाए पेपर मिलेगा ठीक है चलिए स्टार्ट करते हैं लेट्स स्टार्ट एक्सराइज है हमारी एमसी क्यू मंटिपल च्वाइज कोश्चन टिक ता करेक्ट ओप्शन में एक्सिदेंट्स ऑफ फायर आर मोस्ली सीन इन डैश तो इसका सही आंसर है किचन एक्सिदेंट्स जो है ज्यादा तर कहां देखे जाते हैं कहां देखने क आपको मिलते हैं आपको किचन में एंड कीप दफ्लोर्स ऑफ यॉर बाथरूम आपको अपना बाथरूम का फर्श कैसा रखना चाहिए हमेशा साफ ड्राइ सूखा तो ड्राइ में आपको लगाना है क्योंकि गीला होने से भी स्लिप होने का डर होता है और वाश यॉर ठीक है तो आपको वाश यॉर हैंड यानि कि घाओ को टच करने से पहले अपने हैंड को वाश करना है उसके फिल इन दी ब्लैंक में है आपका फस्ट डू नॉट गो नियर दा फायर और डैश विद्ध हॉड थेंग्स तो इसमें आएगा आपका फस्ट मैडल इसके बाद है आपका फिल दी बाथ्रूम क्लीन दी बाथ्रूम क्लीन दी जाएग नेवर रन अप और दाउं दा श्टीर स्टीर वश यॉर हैंड ओस दी विद्ध ब्वूंड उन्ड मतलब होता है गाओ Apply calamine, lotion if there is itching Prevention is better than cure Abhaji, true and false statements We can touch electrical appliances with wet hands No, it's false Cuts and wounds shall should be washed properly with water True All medicines should be kept within easy reach of children No, it's false If clothes catch fire, we should stop, drop and roll Yes Match the following Jabra crossing Pedersetians Electric shock Wet hands Wrong medicines Poisoning Insect bites Ammonia water Wound Antiseptic Answer the following question Yeah Hmm What is that? answers मैंने write के हुए है ड्यार रांट सेखंट सेखंड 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 37 शाओं się 36 अटिडल सेखंड और हैं How can we prevent accidents? We can prevent accidents if people follow safety rules at home, at school, and on the road. How will you help a victim who has fainted? If a person faints, make him lie flat with his head low and this helps in supply of extra blood to the brain and allow fresh air to come in and keep quiet and let him rest. 5th Question is How will you help a victim with an insect bite? How will you help a victim with an insect bite? Place eyes over the affected spot with lime water and apply paste of baking soda and cold cream to give relief. Apply calamine lotion if there is itching. Okay, thank you very much. Okay, bye-bye.